नमस्कार दोस्तों, न्याय के देवता कहे जाने वाले shani dev ki puja के लिए शनिवार का दिन उत्तम माना गया है। इस दिन shani dev की कृपा पाने के लिए बहुत से उपाय किए जाते हैं। शनि की ढैया तथा साढ़ेसाती से मिलने वाले कष्टों को दूर करने के लिए भी शनिवार के दिन बहुत सारे उपाय किए जाते हैं। शनि की साढ़ेसाती सात वर्ष तक चलने वाली ग्रह दशा को साढ़ेसाती कहा जाता है। भारतीय ज्योतिष के अनुसार साढ़ेसाती जीवन का वह चरण है जो हर व्यक्ति की पूरी जिंदगी में कम से कम एक या अधिक बार जरूर आता है। शनि ग्रह एक राशि से दूसरी राशि तक जाने में ढाई वर्ष का समय लेता है। वहीं साढ़ेसाती का पहला चरण धनु, वृषभ, सिंह राशि वाले लोगों के लिए कष्टकारी रहता है, जबकि दूसरा चरण सिंह, मकर, मेष, कर्क, वृश्चिक राशियों के लिए और तीसरा चरण मिथुन, कुंभ, तुला, वृश्चिक, मीन राशि के लिए अच्छा नहीं माना जाता। यदि आपकी राशि पर भी शनि की साढ़ेसाती या शनि की ढैया का प्रभाव है तो शनिवार के दिन किए जाने वाले उपायों से साढ़ेसाती का शनि दोष के प्रभाव को कम किया जा सकता है। सबसे पहले सुबह शीघ्र उठकर स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर एक कटोरी में तेल लेकर उसमें अपना चेहरा देखें। उसके बाद उस तेल को किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान कर दें। इससे Shanidev प्रसन्न होते हैं और भाग्य संबंधी बाधाएं दूर होती हैं। सुबह स्नान करने के बाद पीपल को जल अर्पित करें। इसके साथ ही सात परिक्रमा करें। सूर्यास्त के बाद सुनसान स्थान पर लगे पीपल के पास दीपक प्रज्वलित करें। यदि ऐसा न हो तो किसी मंदिर में लगे पीपल के पास भी दीपक प्रज्वलित कर किया जा सकता है। शनि से संबंधित बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए काले घोड़े की नाल या नाव की किल से अंगूठी बनवाकर अपनी मध्यमा उंगली में शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद धारण करें। दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है, इसलिए सामर्थ्य के अनुसार काले तिल, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बर्तन, उड़द की दाल का दान करें। इससे Shanidev प्रसन्न होकर शुभ फल प्रदान करते हैं। बंदरों को गुड़ व चना खिलाने से हनुमान जी प्रसन्न होते हैं। प्रत्येक शनिवार हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी का पूजन करने से व्यक्ति को शनि दोषों का सामना नहीं करना पड़ता है। Shanidev की पूजा कर उन्हें नीले पुष्प अर्पित करें। इसके साथ ही शनि मंत्र ओम शं शनैश्चराय नमः का रुद्राक्ष की माला से जप करें। मंत्र की जप संख्या एक सौ आठ होनी चाहिए। ऐसा हर शनिवार करने से साढ़ेसाती से मुक्ति मिलती है। शनिवार की रात को रक्त चंदन से अनार की कलम से ओम को भोजपत्र पर लिखकर नित्य यानी रोज सुबह पूजा करने से असीम विद्या और बुद्धि की प्राप्ति होती है। तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें काले तिल डालें। उसके बाद ये जल शिवलिंग पर अर्पित करें। ऐसा करने से व्यक्ति को सभी रोगों से मुक्ति मिलेगी और भोलेनाथ की कृपा से आर्थिक तंगी दूर होगी। प्रत्येक शनिवार को काले तिल, आटा, शक्कर लेकर इन तीनों चीज़ों को मिलाकर उसके बाद ये मिश्रण चींटियों को खाने के लिए डाल दें।
शनि दोष से मुक्ति हेतु Shanidev के इन दस नामों का जप करें। इसके साथ ही व्यक्ति को कार्यों में सफलता भी मिलती है। Shanidev के नामों का कम से कम 108 बार आप जप करें। इसमें कुणस्थ, पिंगल, बभ्रु, कृष्ण, रौद्रांतक, यम, सौरी, शनिश्चर, मंद, पिपलाश। दोस्तों, इन दस नामों का भी आप जप कर सकते हैं। प्रतिदिन पूजा कर पूजा करते समय महामृत्युंजय मंत्र ओम नमः शिवाय का जप करें। शनि के दुष्प्रभावों से मुक्ति मिलेगी। महामृत्युंजय मंत्र का भी आप जप कर सकते हैं। घर के किसी अंधेरे भाग में किसी लोहे की कटोरी में सरसों का तेल भरकर उसमें तांबे का सिक्का डालकर रखें। शनि की ढैया के शमन के लिए शुक्रवार की रात्रि में आठ सौ ग्राम काले तिल पानी में भिगो दें और शनिवार को प्रातः उन्हें पीस कर एवं गुड़ में मिलाकर आठ लड्डू बनाएँ और किसी काले घोड़े को खिला दें। आठ शनिवार तक यह प्रयोग करें। दोस्तों, वैसे भी शनिवार के दिन आपको मांस मदिरा का सेवन कभी नहीं करना चाहिए और ख़ासकर यदि शनि की अशुभ दशा चल रही है आपकी कुंडली में तो बिल्कुल आप अवॉइड करें। शनिवार के दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी ना करें। और भी कोई जानकारी चाहिए आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Thank you.